नमस्कार, UJJAWAL BHARAT NEWS में आपका स्वागत है।
नमस्कार, UJJAWAL BHARAT NEWS में आपका स्वागत है। आईएएस ऑफिसर बनना आसान बात नहीं होता है, लेकिन आईएएस ऑफिसर बनने के बाद उनमें जिम्मेदारियाँ और बढ़ जाती है। हमारे देश में आईएएस ऑफिसर बनने के बाद ऐसे बहुत से अफसर अधिकारी होते हैं जो सही मायने में देश के विकास के लिए काम करते हैं और आईएएस ऑफिसर का कर्तव्य भी वही होता है कि आईएएस अधिकारी बनने के बाद, यानी इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर अधिकारी बनने के बाद देश के लिए, राष्ट्र के लिए समर्पित हो जाना, राष्ट्र के विकास को ही सर्वस्व समझ लेना, यही उस अधिकारी पद में बैठने का तात्पर्य या अर्थ होता है, सही मायने होता है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ नर्मदा जिले के आईएएस officer collector Shri D A Shah, जो अभी अभी मसूरी से गुजरात में समग्र देश के अलग अलग राज्यों से, अलग अलग क्षेत्रों से वरिष्ठ संधि आईएएस ऑफिसर, आईएएस अधिकारी वहाँ पे जो तालीम कार्यक्रम जो रखा गया था वहाँ पर गए और ओवरऑल परफॉर्मेंस के लिए सर्वश्रेष्ठ आईएएस ऑफिसर का प्रथम स्थान हासिल करके गुजरात के साथ साथ पूरे नर्मदा जिले का भी उन्होंने नाम रोशन कर दिया है और गौरव बढ़ा दिया है। मसूरी में L B S N A A के तहत एक सौ बाईसवां इंडक्शन तालीम के समापन समारोह में महाराष्ट्र के राज्यपाल श्री भगत सिंह कोश्यारी के हस्ते नर्मदा जिले के कलेक्टर श्री को डी ए शाह जी को सम्मान पत्र यानी प्रशस्ति पत्र एनायत कराया गया और उनका सम्मान किया गया। राजपीपला से केंद्र पर्सनल विभाग द्वारा मसूरी में Lal Bahadur Shastri national academy of administration के तहत गुजरात सहित देश के मिजोरम, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, पंजाब और भी अनेक राज्यों से भारतीय वहीवटी सेवा के लगभग सत्तर जितने सीनियर आईएएस अधिकारी वहाँ पर मौजूद थे उस कार्यक्रम में और एक ही महीने में तालीम के कार्यक्रम में भाग लिए और भाग लेने के बाद नर्मदा जिले के कलेक्टर श्री ने डी ए शाह के उक्त तालीम दरमियान विविध अलग अलग assignment, book review, presentation, leadership module, ICT module, group morning, weekend extra activities अलग अलग प्रवृत्तियों में आखिर तक ऑनलाइन, आखिर में ऑनलाइन एग्ज़ाम के तहत अलग अलग गतिविधियों में सर्वश्रेष्ठ उन्होंने अपना स्थान हासिल किया है और प्रथम स्थान उन्होंने हासिल कर लिया है। और इसके तहत महाराष्ट्र के महामुहिम राज्यपाल श्री भगत सिंह कोश्यारी के हस्ते श्री डी ए शाह, जो नर्मदा ज़िले के कलेक्टर श्री है, उनको प्रशस्ति पत्र और स्मृति चिन्ह इनायत करा गया और उनका सम्मान किया गया। महाराष्ट्र के महामहिम राज्यपाल श्री कोश्यारी के मुख्य मेहमान पद पर और Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration director Shri Sanjeev Chopra वगैरह और बहुत सारे ऐसे महानुभाव उपस्थित थे और उनके सामने मसूरी उक्त तालीम संस्था एक सौ बाईसवां इंडक्शन तालीम का जो कार्यक्रम समापन समारोह वहाँ पे हुआ था 2010 बैच के वरिष्ठ सनदी अधिकारी श्री और नर्मदा ज़िले के जिला कलेक्टर श्री डी ए शाह साथ में एक महीने के कठिन तालीम कार्यक्रम में उन्हें नवाजा गया और समग्र तालीमार्थियों के बीच में उन्होंने सर्वश्रेष्ठ जो काम किया है, सर्वश्रेष्ठ और काम करने के बाद प्रथम क्रम हासिल करके श्री डी ए शाह ने समग्र गुजरात का ही नहीं, पूरे देश का भी उन्होंने नाम रोशन किया है और नर्मदा ज़िले के वो गौरव उन्हें बढ़ा दिया है। महाराष्ट्र के महामहिम राज्यपाल श्री भगत सिंह कोश्यारी ने उनके हस्ते बहुमान के यशभागी बने श्री डी ए शाह ने उनके साथ अधिकारी श्री के साथ भी अभिनंदन, टीम नर्मदा ने भी अभिनंदन, धोध और बहुत सारे खुशियाँ उन पर लुटाई। नेतृत्व पूरी करके वो टीम लीडर की तरह एक उन्हें सम्मान दिया गया। ये बड़ी ही खुशी की बात है। तारीख 9 से लेकर 19 मार्च तक तालीम के बाद कोरोना के वैश्विक महामारी के को देखते हुए वे तालीम स्थगित कराई गई है और लेकिन पुनः शुरू करके तारीख पहली से लेकर 15 फरवरी के बीच 2020 दरमियान बाकी की तालीम पूर्ण करके वे आए हैं। और ये भी जानना ज़रूरी है, ये भी बता दें आपको कि एक महीने के कठिन तालीम कार्यक्रम में उन्होंने भाग लिया। सीनियर आईएएस ऑफिसर अधिकारी श्री द्वारा ये विविध अलग अलग कार्यक्रमों में उन्होंने सर्व सर्वग्राही मूल्यांकन किया गया है। समग्रता और ओवरऑल परफॉर्मेंस के श्रेष्ठ दिखावा के लिए उन्हें प्रथम, द्वितीय और तृतीय क्रम से नवाजा गया और तीन लोगों को ये मौका दिया गया, जिसमें नर्मदा ज़िले ने बाजी मारी। नर्मदा ज़िले के कलेक्टर श्री डी ए शाह ने प्रथम स्थान हासिल करके सिर्फ़ नर्मदा का ही नहीं, पूरे गुजरात राज्य का उन्होंने गौरव बढ़ा दिया है। उज्जवल भारत टीम की ओर से कलेक्टर श्री नर्मदा ज़िले के कलेक्टर श्री डी ए शाह जी को बहुत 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 बधाई। और इसी तरह से हम चाहेंगे कि देश का भी नाम हर आईएएस ऑफिसर बनने के बाद इसी तरह से विकास के काम में लग जाए और देश का नाम पूरे विश्व में रोशन किया जाए। UJJAWAL BHARAT NEWS, देश की प्रखर आवाज़। UJJAWAL BHARAT NEWS टीम की ओर से कलेक्टर श्री नर्मदा ज़िले के कलेक्टर श्री डी ए शाह को एक बार बहुत बहुत बधाई और खूब सारा अभिनंदन। UJJAWAL BHARAT NEWS, देश की प्रखर आवाज़। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। संवाददाता सीमा भट्टाचार्य के साथ एडिटिंग डिपार्टमेंट से कैमरामैन पवन सिसोदिया के साथ। धन्यवाद। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अधिक जानकारी के लिए नीचे दिए गए संख्या पर आप संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। नीचे दिए गए ईमेल आईडी पर आप मेल भी कर सकते हैं। धन्यवाद।
Be three kinds of suggestions. Number first. Second is there may be certain areas where system is there but some minor changes are required here and there and it will serve out. Third thing is there may be certain areas where there is no existing system where some new policy or new reforms are required to be brought in.